हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बाक ट्यूवी चानल भलरा श्रेडिंग टेक्स होगित आज के इस वीडियो में हम निफ्टी बैंक के निफ्टी 50 दोनों का अनालेसिस करने वाल है कल के लिए देखता है तो 22,967 ने कलोजिंग दिया हुआ है फ्रीयस जो निकल दिया है और टिम कीया है सो निफ्टी जिस तरह से सपोर्ट से आ रहा था slow and steady इसमें बाइंग चल रही थी तो कली हमने डिसकस किया था कि slow and steady निफ्टी में तो दीख रहा है कि वो अपने एटेच के आसपा जाने की कोशिश कर रहा है और उस हिसाब से जो टार्गेट था निफ्टी के लिए एक्सपेक्टेड वह था 22,777 के पास में टार्गेट एक्सपेक्टेड था तो निफ्टी ने आज उसको भी निकाल के हाई जो हमारा है वह 22,993 का मतलब हम 23,000 का मान सकते कि 23,000 जाने की इसने कोशिश किया है यह वार्ली कैंडल का वह है है 993 मतलब 7 पॉइंड के लिए इसने सिर्फ 20,000 का लेवल चोड़ा है तो कहल तो वह अच्छी होने को अच्छी होई जाएगा 23,000 का लेवल और अभी ओल्टाइम हाई के हाई के पास है सो किस तरह से मार्केट को ट्रिट किया जा सकता है एक ऐल टाइम हाई के पास में तो क्या इसमें चांसे सो शकते है प्रिवियस जगह के पास देखोगे तो मार्केट ऐसा बड़ा कंडल नहीं बनाया था जैसे आज बनाया यहाँ पर जाने के बाद यह चोटी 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 कंडल बना रहा था फिर ग्यापप कुल गया था अज का जो कंडल है टूमच स्ट्रॉंग कंडल इसने बनाया ब्रे या कल डायरेक्ली इसका भी उपर की साड़ के लिए हो जाएगा नहीं इतना अच्छा कांडल के बाद जन्रली मार्केट इतना अच्छा मोमेंट करने के बाद में डायरेक्ली उपर की साड़ में नहीं ट्रेंडिंग रहता है उसके बाद मार्केट यह तो साइडवेज जा उसको रिटेस्ट करना इंपॉर्टेंट रहता है अभी ये ब्रेक आउट जो है ये डायरिकली हुआ है यह अभी ऐसा नहीं जा सकता इसको यह तो डीप मारके जाना चाहिए उपर या फिर कन्सोलिडेट करके उपर जाना चाहिए क्यों करके जाना चाहिए इतना सब्सक्राइब करने तो मार्केट मोमेंडम करें तो क्या गलती होता है आज अच्छा सा इक्सक्राइब कैसे अच्छा करपने तो एक्सप्च ने तो क्या गलती होता है बनलब आज भी नहीं कमाया और कल भी गवाया ऐसा हो जाता है तो वेट करना पड़ेगा हमें हमें एक दिन का दो दिन का फ्राइडे टू मंडे वेट करना पड़ेगा क्योंकि इतना अच्छा रादी करने के बाद मार्केट को जो है थोड़ा सा डीप मारने की बहुत कैनल कुन साइए वाला है ना 23 में का नो बचकर 15 मीट का कानडल यह वाला अडरेड है ठीक है तो अब तो अभी तो ऐसा नहीं रहेगा ना कि मार्केट यहाँ से सीधा तो कल भी ऐसा जाए नहीं ऐसा नहीं जा सकता मार्केट कोुजरश करने के लिए आना चाहिए 22777 का लेवल जिस लेवल का हम टार्गेट रख रहेते न वहीं लेवल निफ्टी के लिए एक्सपेक्टेड रहेगा किसके लिए रिटेश्ट करने के लिए सो कल निफ्टी को नीचे आने देंगे निफ्टी जब यहां के सपूट बनाएगा तो फिर से इसको उपर की साइड के लिए सोच सकते हैं और उपर की साइड के लिए टार्गेट अभी डारेक्ली नहीं रखे जाएंगे हो सकता है कि कल एक अच्छा सा ग्याप उपन मिल है ठीक है थोड़ा साथ एक पॉइंट निफ्टी की कोशिश कर सकता है पचास से साथ पॉइंट सो इतना आप निफ्टी जब ओपन होगा जब डीप मारेगा तो उसमें थोड़ा सामलों को इंतजार करना पड़ेगा डाउंसाइड के लिए भी मार्केट को अगर आना है मा जाने तो चांडल मानोर रेड बनता है उसके बाद का का फिर से अगर सपोर्ट बनाया इस जगह से तो उपर के साइड का वियो इसके लिए फिर से कंटिनू होगा लेकिन अभी अल्टाइम हाई के पास है तो ग्याप उपर होने की चांसे बहुत जादा है निफ्टी में इ incredibly find production की बात करें कि इसमें कहां सटप बनाता nifty का nifty तो देखो जब मॉनिंग में ऐपन हुआ फीज़ें कहां पर ऊпन हुआ है नौबचकर 15 मिनीटट यह वाला है ठीक है यूप पहला पहला फैरिया इनौर चैलिन आ नौग सकतला कांडला है यह करना जो Lew गया एक फूसरा सबस्याफ, जो भूर जाय एक कॊर एसिसाथ होड़ा है इसके चार्ट PAUL चाहती है एक तूब कला क्यों चौह, यहाज व्यूम्हें, चाहती है, réussi अप्यूसरा किलेक्ट मुझनें वह खोका उसके सब्सक्राइबेमा करना नहीं आता है चुंप करता है अब इतना अच्छा सा करने के बाद में क्या हम डारेक्ली एक्सपट कर सकते बिल्कूल भी नहीं करका फोसीबिलिटी करना Спкус में प्राइज क्रियेट होने देंगे उसके बाद हम फिर से ट्राइ करेंगे जГा टारगेच के लिए ठीक आन्सकों का यह समय जगाव फ हैं जिए सब्सक्रम के त्रैक्वाइन से पहले मिलाखना चाहूंगी 49,000 49,000 255 का टारगेट है बैंक निफ्टी का पेंडिंग है क्योंकि यहां पर ट्रेंड लाइन के पास में यह रुक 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 कर आज फिर से उपर की साड में निकला है मतलब इसने वही किया कि सपोर्ट का रिस्पेक्ट करके यह क्या कर रहा है फिर से इसी अपनिंग रहेगा वह अपनिंग होने का पॉसिबिलिटी है और 49,000 255 इसके लिए टारगेट है ज्यादा बड़ा अपने होना चाहिए अभी मानते है तो 47,700 तो भी चलेगा मतलब कहां पर उपन होगा फिर 48,000 के आसपास वह उपन हो सकता है ठीक है 48,000 के 49,000 के पास में 48, फिर वहां से थोड़ सा डिप करना चाहिए और उसके बात फिर ट्रेंड को कंटिनिव करके 49,000 255 का जो टारगेट है उसके पास जाए लगबग अपना जो प्रीवेस हाय रहेगा वह भी वह अच्यू करने का कोशिश कर सकता है अगर आप प्रीवेस चार्ट के उपर देख तो अभी इसका निकला है तो इसका टार्गेट भी यही तक है ठीक है अभी बहुत सही लोग बोलोंगी कि आपको तु पता था कि है तो अपने क्यूब नहीं बताया देखो भाई कैंडल्स को देखके पता चलता है कि क्या ओपनिंग हो सकता अभी जैसे मुझे कैंडल को द क्या मार्केट ओपन होता है ठीक है वह भी सपोर्टी हो गया अपना प्राइस एक्शन भी बूलिश है तो वह हो जाता है वह ग्याप उपन होने की प्रोबाबिलेटी उसका हो जाता है लेकिन निफ्टी का चांसे जाद है क्योंकि वह पैरलल चानल का ब्रेक आउट किया है दो वह कल गया पॉपन होने के चांसे 65-70 परसेंट चांसे से की निफ्टी गयाप बन हो बैंक रुफटी रेंज के अंदर है लेकिन निफ्टी गयाप उना तो बैंक रुफटी उसको फॉलो करके वह भी गयाप उपन होने की कोशिश करेगा गयाप का स्ट्राइजी एक ही अपना प्रीवेश स्विंग हाई के पास आ सकता यानि कि 48,266 इसको रिटेस्ट कर जाए तो भी मज़ा आएगा इसको रिटेस्ट करने के लिए नहीं आता है तो फिर देखते कल का जो क्लोज रहेगा कल का क्लोज यानि कि आज का जो कल के लिए मैं इमाजिन करके बोल रहे हो फिर यहां से यह उपर के साइड के लिए लग जाए बाकि टारगेट नी के टारगेट नी हाच यू कर ना चाहिए पिर यहां पर मार्केट साइडवेश क Κलो जाएक भी वीडियो अच्छा लगा तो क्या करना है लाइक जरू करना है ना चानल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करते ना है हम डेली 9-3 बज़े तक लाइव करते हैं जिसमें आपके साथ में रहती हूं बहुत सारे चीज़ें आपको लाइव में सिखाती हूं जो कि आपके लिए काफ एक्स वीडियो में थाइंक्यू जहिन राधे राधे